नमस्कार दोस्तों, देखिएगा कल भी मैं टाइम प्रेडिक्शन करके आपको बताऊंगा और आज बता दिया था सेल ऑन राइज मार्केट। देखिए आज का हाई BankNifty का जाके चालीस सात सौ के आसपास था, चालीस छः सौ चौहत्तर के आसपास आपको बताया गया था डाउन ट्रेंड। और अगर आप देखेंगे 18 मिनट में बताया गया था, नौ बज के चालीस मिनट पे चार्ट आया था। ऐसे हमारा चार्ट मॉर्निंग में ही आ जाता है, बट उसके बाद केवल देखिएगा आप चेकआउट कर सकते हैं, यहाँ पे 8 मिनट में 300 पॉइंट का डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है। ये देखिए आपके सामने आपको देखने को मिलेगा। तो अगर ये सब चीज़ें मिस नहीं करना चाहते हैं और ये प्रॉफिट नहीं मिस करना चाहते हैं स्कैल्पिंग के थ्रू, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। ये हफ्ता बहुत ही अच्छा है और आप पैसा बना सकते हो, बट बहुत ही डिसिप्लिन के साथ, विद स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस। अगर टारगेट हिट भी हो गया, प्रॉफिट चला भी गया, nothing to worry about it, क्योंकि मौके मिलते रहेंगे। अभी बहुत सारे इवेंट हैं अगले 15 दिन। तो दोस्तों यहाँ पे दो बहुत अच्छी अपडेट आ रही है, बहुत अच्छी अपडेट आ रही है लिटरली में। और आपको एक तो अपडेट मेरे लिए बहुत ही अच्छी है अगले महीने के लिए, अगले पर्टिकुलर आने वाले समय के लिए, जो आपको पता होनी चाहिए। तो ये पूरी जो सिनेरियो है वो रिलेटेड है BankNifty से, तो आपको फोकस करना है। मैंने आपको बताया है कि रिबाउंड आएगा, ये कंफर्म है, लेकिन वो टेम्परेरी आएगा। वो ऐसा ना सोचेगा कि एक रिबाउंड आया बढ़िया सा मार्केट में तो आपने सोच लिया कि हाँ अब यहां से मार्केट अप ट्रेंड शुरू कर देगा, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि अभी 2-3 महीने थोड़े से क्रिटिकल रहने वाले हैं। फिर देखिएगा मनी कंट्रोल पे अपडेट आ चुका है, फेड के प्रेडिक्शन तो आ ही रहे थे और आपको पता है आरबीआई लगातार बड़े रेट हाइक कर रहा था, लगातार कर रहा है, बट अभी का जो पर्टिकुलर पोल आया है उसमें माना जा रहा है कि अगली आरबीआई की मीटिंग में जो पर्टिकुलर रेट हाइक है उसमें देखिएगा जो साइज है वो कम हो सकता है, जो कि BankNifty के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 25 basis point in February ending tightening cycle. तो देखिएगा थोड़ा जो टाइटनिंग साइकिल है उसका एंड आपको देखने को मिल सकता है। वीडियो पे लाइक कर दीजिए तेजी से इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने के लिए। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे टाइटनिंग साइकिल पोल पूरे तरीके से बता रहा है ये कि इस पर्टिकुलर टाइटनिंग साइकिल का एंड अप हो सकता है। अगर ऐसा होता है तो इसमें कोई कहने की बात नहीं है कि मार्केट के लिए अच्छी अपडेट होगी। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे the Reserve Bank of India is expected to raise its main interest rate by देखिएगा modest two five basis point to rupees six point five percent at its meeting 1 week after New Delhi's 1 Feb budget. तो आपको पता है बजट के एक हफ्ते बाद आपको मीटिंग देखने को मिलेगी, रात को आपको देखने को मिलेगी फेड की मीटिंग, बहुत सारी चीजें देखने को मिलेंगी। लेकिन हमारे पास कोई ऐसा बजट के बाद एक और ऐसा इवेंट होना चाहिए जिसके थ्रू हम थोड़ा सा सांस ले सके राहत की। और अगर ऐसा होता है तो ये अच्छी बात होगी जिस तरीके का र्यूटर का पोल बता रहा है। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग देखिएगा अपडेट है, आपको भी पता है more than three quarters of economist 40 out of 52 expected the raise its key repo rate by 25 basis. तो अगर आप देखेंगे ये बड़ा सिनेरियो है। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे पूरी तरीके से अब तक जो भी आ, पोल करे गए हैं, पोलिंग करी गई है, उसमें देखिएगा 52 में से 40 ऐसे पर्टिकुलर इकोनॉमिस्ट हैं, एनालिसिस्ट हैं, रिसर्चर हैं जो ये मानते हैं कि अगले पर्टिकुलर मॉनेटरी पॉलिसी में यहाँ पे जो साइज ऑफ रेट हाइक है वो कम हो जाएगा और एक तरीके से एंड अप होते हुए देखने को मिलेगा क्या आपका पर्टिकुलर ये जो टाइटनिंग पॉलिसी है। तो आप समझ सकते हैं कितनी अच्छी बात होगी अगर ये ऐसी चीज़ हो जाती है। और अगर आप देखेंगे the median forecast was rates to remain 6.5 until the end of 2023। तो अगर आप देखेंगे कि इस पर्टिकुलर देखिएगा फाइनेंशियल ईयर के एंड तक 6.5 का देखिएगा रेट हाइक आपको देखने को मिलेगा, मतलब जो जो पर्टिकुलर रेट मेंटेन रहेंगे वो 6.5 के देखने को मिलेंगे। उसके बाद तो आगे मीटिंग्स बताएंगी क्या होना है क्या नहीं होना है। फिर अगर आप आगे बात करेंगे तो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा प्रेशर ये भी बनाया जा रहा है, सरकार की तरफ से भी बनेगा कि यहाँ पे अब पॉज किया जाए आरबीआई के थ्रू देखेगा इस पर्टिकुलर रेट हाइक को, क्योंकि आपको ये भी पता होना चाहिए कि हमें जीडीपी पर भी फोकस रखना है, हमारी जो साइकिल चल पड़ी है उसमें रुकावट ना आ जाए अचानक से, ये भी हमें बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट याद रखना है। The previous monetary tightening overall on growth and inflation, और आप समझ सकते हैं इन्फ्लेशन को मेंटेन रखते हुए ग्रोथ को नहीं भूलना है। दूसरी बड़ी अपडेट आप बताता हूं कि बैंक क्रेडिट ग्रोथ में देखिएगा जबरदस्त जंप देखने को मिला है 16.5% का, जो कि बैंकों के लिए ये इंडिकेशन देता है कि इस पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर का लास्ट क्वार्टर भी बहुत शानदार होने वाला है, क्योंकि ये बहुत अच्छा पिकअप देखने को मिला है, क्योंकि जो क्रेडिट ग्रोथ आपकी 14% के आसपास चली गई थी उसमें देखिएगा काफ़ी बड़ा उछाल देखने को मिला है और कम समय में देखने को मिला है, और ये पूरा महीना बीत चुका है, तो ये अच्छी बात है। जो आपकी क्रेडिट ग्रोथ 14.9 पे पहुंच गई थी वो अब फिर से देखिएगा 16 पॉइंट देखिएगा 5 पर आ चुकी है, जो कि बहुत अच्छी बात है बैंकों के लिए। फिर आगे बात करेंगे तो इसके बाद मैं बात करूंगा डिपॉजिट। तो आपको पता है डिपॉजिट रेट भी देखिएगा लगातार 10 के नीचे आपको वन डिजिट में देखने को मिल रहे थे, तो अब देखिएगा वो डबल डिजिट में आ चुके हैं। डिपॉजिट्स में भी हेल्दी ग्रोथ हुई है और क्रेडिट ग्रोथ में भी एक रिबाउंड देखने को मिला है। आगे चल के इन पर्टिकुलर देखिएगा इंडिकेटर्स में तालमेल और बैलेंस बनाना है कि ये कम से कम 12% तक रहे डिपॉजिट रेट और 14 से 16 के बीच में हमारी क्रेडिट ग्रोथ मेंटेन रहे। जब इस तरीके का बैलेंस बना रहेगा तो बैंकों के पर्टिकुलर देखिएगा क्रेडिबिलिटी पे कोई असर नहीं पड़ेगा। तो आप समझ सकते हैं कि दोनों चीजों का बढ़ना और बैलेंस वे में रहना बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसी चीज को मेंटेन करने की कोशिश की जा रही है। ये भी आरबीआई की तरफ से काफी बड़ी अच्छी रिपोर्ट आई है, तो फोकस करिएगा BankNifty के लिए, दोनों ही अच्छी अपडेट है। जल्द ही एक रिबाउंड आपको देखने को मिलेगा, फोकस करिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.